बच्चों पढ़ देता हूँ, इसमें देखो कोई ज़्यादा हार्ड काम करना नहीं है आपको, बहुत ही ईजी है, सिर्फ आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए और कुछ नहीं। इसमें कहा है एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यांकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्या है। आपने अभी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में क्या निकाला, शून्यांकों का योगफल और गुणनफल देखा कैसे हमने ज्ञात किया। अब यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, शून्यांकों का योगफल और गुणनफल दे रखा है, और आपको उन दोनों का इस्तेमाल करके आपको क्या बनाना है, एक बहुपद बनाना है। कैसा बहुपद बनाना है, द्विघात बहुपद बनाना है। तो इसका जो सेकंड नंबर का फर्स्ट है उसको मैं यहाँ पे बताता हूँ आपको। पहले पहला दे रखा आपको एक बट्टे चार कॉमा एक। तो क्वेश्चन में ये कहा है जो पहला वाला है वो है शून्यांकों का योगफल, जो दूसरा वाला है वो है शून्यांकों का गुणनफल। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे माना दो शून्यांक, ये आपको याद कर लेना है, ए व बी है। जब दो शून्यांक ए व बी हैं तो इनका योगफल क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख लेते हैं शून्यांक का, शून्यांकों का योगफल। जब योगफल करेंगे बच्चों, योगफल क्या हो जाएगा आपका, ए प्लस बी तो होगा। दो शून्यांक आ गए, मान लो हमारे एक्स के दो मान आ गए ए व बी। ठीक है, तो इनका योगफल क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। बट आपको क्वेश्चन में बोल रखा है जो पहला वाला क्या है वो शून्यांकों का योगफल है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं एक बट्टे चार बराबर ए प्लस बी। ऐसे दूसरा दे रखा है शून्यांकों का गुणनफल, वो भी लिख लेते हैं, शून्यांकों का गुणनफल। अब गुणनफल को आप किससे दिखाओगे, ए गुणा बी से, और गुणनफल आपको दे रखा है कितना, एक, तो आ जाएगा ए गुणा बी बराबर एक। ठीक है, ये चीज़ें आपको दे रखी है। पहला आपको योगफल दे रखा है, दूसरा आपको गुणनफल दे रखा है। सिर्फ आपने क्या किया, दो शून्यांक मान लिए ए व बी, तो जब आप दोनों इन दोनों का योगफल करोगे तो ए प्लस बी हो जाएगा। ठीक है, और इसका मान दे रखा है एक बटे चार, और गुणनफल करोगे तो क्या हो जाएगा, एक बटे चार गुणा सॉरी एक बटे चार सॉरी एक बराबर ए गुणा बी। ठीक है, इतना काम कर लेना। इसके बाद एक चीज़ और आपको देखनी है कि एक द्विघात बहुपद के लिए फॉर्मूला बनता है। ठीक है, वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, द्विघात बहुपद के लिए जो फॉर्मूला बनता है यहाँ पे लिखेंगे द्विघात बहुपद। क्या होता है फॉर्मूला बच्चों, x माइनस ए और x माइनस बी। ठीक है, द्विघात बहुपद ये आपने याद कर लेना कर लेना है इसको। क्या होता है द्विघात बहुपद, x minus a x minus b। अब आप इसको सॉल्व करो, सॉल्व करो देखो क्या आएगा, x से गुणा x से कराएंगे क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर। ठीक है, फिर x से गुणा कराओगे किससे, b से, तो ये हो जाएगा क्या, माइनस का बी एक्स, फिर माइनस ए की गुणा एक्स से कराओगे ये हो जाएगा माइनस का ए एक्स, फिर माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा बच्चों प्लस, और ए और बी की गुणा हो जाएगी तो क्या आ जाएगा ए इंटू बी। ठीक है, ये आ जाएगा। अब यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर को आप ऐसे रखो माइनस का। ठीक है, अब यहाँ पे देखो ए और बी में देखो क्या कॉमन आ रहा है, इन दोनों में एक्स कॉमन है, तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, ए प्लस बी ठीक है, और ब्रैकेट के बाहर क्या आ जाएगा आपके पास, x, और अंदर बचेगा आपके पास a गुणा b। ठीक है, अब आप यहाँ बोलोगे कि a क्या है, माइनस का है, है ना, और b क्या है, वो भी माइनस का है। बट यहाँ देखो जब आपने माइनस कॉमन ले लिया तो ये माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, फिर ये माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे इसको आप आगे पीछे लिख सकते हो, मैंने ए को आगे लिख लिया, बी को पीछे लिख लिया, दोनों माइनस में, जब मैंने बाहर माइनस कॉमन ले लिया तो आपका क्या आ जाएगा, ए प्लस बी आ जाएगा अंदर। ठीक है, यहाँ कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना। तो ये एक आपका क्या बन गया, द्विघात बहुपद बन गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे आपके पास यहाँ a प्लस बी का मान आपको क्वेश्चन में दे रखा है और a गुणा बी का मान दे रखा है, है ना। तो आप लिखोगे द्विघात बहुपद में, द्विघात बहुपद में इसको आप समीकरण एक मान लो और इसको आप समीकरण दो मान लो। द्विघात बहुपद में समीकरण एक व समीकरण दो का मान रखने पर, दो का क्या करने पर, मान रखने पर, मान रखो, देखो एक्स स्क्वायर तो ऐसे रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, माइनस का ए प्लस बी का मान देखो कितना है बच्चों, एक बट्टे चार, तो यहाँ पे रख देता हूँ मैं एक बट्टे चार, और ब्रैकेट के बाहर देखो क्या है एक्स, तो यहाँ पे मैं लगा देता हूँ मल्टीप्लाई में एक्स, फिर है प्लस ए गुणा बी, ए गुणा बी का मान कितना बच्चों, प्लस का एक, तो ये लिख दिया हमने प्लस का एक। आप चाहो तो आंसर यहाँ पे भी छोड़ सकते हो, चाहो तो इसका हर बराबर करो, जब हर बराबर करोगे इसके बट्टे में एक आ जाएगा, इसके बट्टे में एक आ जाएगा, तो इसका हर बराबर करने पर बच्चों आपको मिलेगा कितना, चार, तो चार की गुणा यहाँ हो जाएगी एक्स स्क्वायर में, तो ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस चार का भाग जब चार में दोगे एक बार जाएगा तो यहाँ पे सिर्फ क्या बचेगा आपका एक्स प्लस फिर चार का भाग एक, एक का भाग चार सौ देके चार, चार बार जाएगा, तो चार की गुणा करा दोगे एक से तो ये आ जाएगा चार इक्वल टू जीरो। द्विघात समीकरण में मैंने आपको पहले बताया था कि इक्वल में क्या रहेगा, हमेशा जीरो रहेगा, तो बट्टे में चार है, जब इधर गुणा में चले जाएगा तो देखो आपके पास क्या बचेगा, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स प्लस का फोर इक्वल टू जीरो। ठीक है, तो ये आपका फाइनल आंसर है। आप चाहो तो यहाँ भी छोड़ सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पे भी छोड़ सकते हो। एक बार फिर से इसको समझ लेते हैं, जो थोड़ी बहुत कंफ्यूजन होगी वो आपकी दूर हो जाएगी। जो पहली संख्या है वो आपको दे रखा है आ, क्या, शून्यांकों का योगफल। जो दूसरी संख्या है आपको दे रखी है वो है गुणनफल। आपने क्या करना है, दो शून्यांक मान लेने हैं ए व बी, फिर आपको जो दे रखा है वो आपने लिख लिया शून्यांकों का योगफल। अब जब ए व बी आपने दो शून्यांक लिए तो ए प्लस बी हो जाएगा, इनका योगफल दे रखा है कितना, एक बट्टे चार। ऐसे गुणनफल जब आप करोगे ए और बी का तो ए गुणा बी बराबर ये आपको दे रखा है एक। एक द्विघात बहुपद आपको याद करना है x minus a x minus b, तो इन दोनों का गुणा आपने करा लेना, देखोगे आपका क्या आ जाएगा, इतना आ जाएगा। फिर मैंने यहाँ से एक्स कॉमन निकाला तो आपका अंदर बन गया ए प्लस बी और बाहर माइनस कॉमन ले लिया। बस क्या किया, इस समीकरण में मैंने ये ए प्लस बी की जगह पे ये रख दिया, ए प्लस बी की जगह एक बटे चार और ए गुणा बी की जगह क्या रख दिया मैंने एक, और आगे इसमें कुछ भी ज़्यादा हार्ड नहीं था। तो ये हो गया बच्चों क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट नंबर कंप्लीट। अब देखते हैं सेकंड नंबर इसी का।
अब देखो बच्चों सभी क्वेश्चन में लगभग प्रोसेस पूरी सेम रहेगी, तो इसलिए मैंने जो आ, हमको हर क्वेश्चन में चाहिए उसको मैंने छोड़ दिया, बाकी जो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से रिलेटेड था उसको मैंने हटा दिया। तो सेकंड नंबर में जो दे रखा है वो दे रखा है रूट का दो कॉमा एक बट्टे तीन, रूट दो कॉमा एक बट्टे तीन। पहला आपको क्या दे रखा है, शून्यांकों का योगफल, दूसरा शून्यांकों का गुणनफल। तो सेम पूरी प्रोसेस रहेगी। तो देखो पहला आ जाएगा क्या, माना दो शून्यांक ए व बी है, शून्यांकों का योगफल आपको दे रखा है कितना, रूट दो, तो योगफल हो गया ए प्लस बी, तो ए प्लस बी का मान दे रखा है रूट दो। फिर शून्यांकों का गुणनफल ए गुणा बी, तो ए गुणा बी का मान कितना दे रखा है एक बट्टे तीन। अब देखो आप आपका टाइम भी बचेगा और कितना जल्दी जल्दी इन सभी का सॉल्यूशन हो जाएगा। द्विघात बहुपद आप ऐसे निकालोगे, फिर द्विघात देखो इसको समीकरण एक समीकरण दो मान लिया, तो यहाँ पे आप मान रख देते हैं। देखो एक्स स्क्वायर सेम रहेगा, ठीक है, इसको मैं उधर साइड में सॉल्व कर देता हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाए ना। तो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर रहेगा, फिर उसके बाद आ जाएगा क्या बच्चों आपके पास, माइनस का माइनस आ गया, फिर a plus B, a plus B का मान कितना है रूट दो, रूट दो रख दिया, ब्रैकेट के बाहर क्या है आपके पास एक्स प्लस, फिर आपका क्या आ जाएगा ए गुणा बी, ए गुणा बी का मान कितना है एक बट्टे तीन, यहाँ पे कर रख देता हूँ मैं एक बट्टे तीन बराबर जीरो। अब इसको सॉल्व कर लेते देखो एक्स स्क्वायर माइनस का रूट टू एक्स हो जाएगा प्लस का एक बट्टे तीन बराबर जीरो। आंसर यहाँ भी छोड़ सकते हो, चाहो तो इसका हर बराबर कर लो, तो हर बराबर करोगे आ जाएगा पूरे के बट्टे में कितना तीन। फिर यहाँ देखो ये एक एक क्या है विषम संख्या, ये भी विषम संख्या, तो डायरेक्ट तीन का गुणा कहाँ हो जाएगा एक्स स्क्वायर में, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का three root two x plus का वन इक्वल टू जीरो, बट्टे में तीन है गुणा में जाएगा क्या हो जाएगा जीरो, तो ये आ जाएगा तीन रूट टू एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो। तो ये है आपका फाइनल आंसर। आप चाहो तो यहाँ तक पूरा सॉल्व करो, नहीं तो आप यहाँ पर भी छोड़ सकते हो इसका आंसर, ठीक है। ये जो भिन्न का जोड़ है हर बराबर करना, ये आपको अच्छे से आता होगा। अगर आपको नहीं आता तो जरूर कमेंट बॉक्स में डाल देना कि सर ये वाला हमको अच्छे से समझा दो, ये नहीं आता हमको, तो मैं आपकी आपको एक इसकी अलग से वीडियो बना करके दे दूंगा। तो सेकंड नंबर कंप्लीट। अब देखते हैं थर्ड नंबर। बच्चों वीडियो पॉज करके आप इतना नोट कर लीजिएगा, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट यानी थर्ड नंबर इसी का क्वेश्चन नंबर सेकंड का। फिर से हमें इन दो आ, इनका काम नहीं है, जो ब्लू ब्लू वाले हैं उनको हम हटा देते हैं, ठीक है। अब इसमें जो थर्ड आपको पॉइंट दे रखे हैं जीरो और रूट पाँच, थर्ड नंबर आपका जीरो कॉमा रूट पाँच। तो पहला आपको क्या दे रखा है शून्यांकों का योगफल, तो शून्यांकों का योगफल जीरो और शून्यांकों का गुणनफल कितना दे रखा है रूट पाँच। अब यही यहाँ रख देते हैं मान, देखो एक्स स्क्वायर द्विघात बहुपद में रखेंगे एक्स स्क्वायर, फिर माइनस का ए प्लस बी का मान कितना जीरो, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो और ब्रैकेट के बाहर कितना है एक्स, तो गुणा में आ जाएगा एक्स, फिर क्या है प्लस ए गुणा बी, ए गुणा बी का मान कितना आपके पास रूट पाँच, इक्वल टू में आ जाएगा जीरो। देखो जीरो के गुणा एक्स से कराओगे क्या आ जाएगा बच्चों आपका जीरो, तो ये बचेगा एक्स स्क्वायर प्लस का रूट पाँच इक्वल टू जीरो। तो ये हो गया आपका कौन सा नंबर सेकंड का third number complete. I hope बच्चों इसको आप अच्छे से समझ रहे होंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट यानी फोर्थ नंबर। कितनी जल्दी जल्दी हो जा रहा है देखो क्वेश्चन बच्चों।
फोर्थ नंबर है आपका एक कॉमा एक, सेकंड का फोर्थ है बच्चों आपका एक कॉमा एक, तो शून्यांकों का योगफल भी एक हो जाएगा, गुणनफल भी एक हो जाएगा। डायरेक्ट मान यहाँ रख देते हैं, देखो एक्स स्क्वायर फिर है माइनस ए प्लस बी का मान एक और एक की गुणा एक्स में कराओगे बच्चों क्या आ जाएगा एक्स, फिर प्लस ए गुणा बी का मान कितना एक, तो यहाँ पे ए गुणा बी का मान रखेंगे एक, तो ये आ जाएगा बराबर जीरो। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर किसका, क्वेश्चन नंबर सेकंड का फोर्थ नंबर। ठीक है, कहीं पे कोई भी कंफ्यूजन हो तो जरूर बच्चों आप लोग बता दोगे। अब देखते हैं इसका फिफ्थ नंबर, सेकंड का फिफ्थ। ठीक है, फिफ्थ में जो आपको दे रखे हैं पॉइंट वो है आपका माइनस का एक बट्टे चार कॉमा एक बट्टे चार, माइनस का एक बट्टे चार कॉमा एक बट्टे चार। शून्यांकों का योगफल कितना है माइनस का एक बट्टे चार और शून्यांकों का गुणनफल दे रखा है आपको प्लस का एक बट्टे चार। तो यहाँ पे मान रख देते हैं एक्स स्क्वायर तो ऐसे रहेगा, कोई चेंज नहीं रहेगा इसमें। फिर है आपका माइनस ए प्लस बी का मान कितना माइनस का एक बट्टे चार, तो ये देखो ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा बच्चों प्लस एक बट्टे चार, ब्रैकेट के बाहर आपका क्या है मल्टीप्लाई में एक्स, यहाँ पे एक्स है, प्लस ए गुणा बी का मान कितना है एक बट्टे चार बराबर जीरो। आप चाहो तो आंसर यहाँ पे भी छोड़ दो, नहीं तो इसका क्या कर लो हर बराबर कर लो। हर बराबर करोगे देखो आ जाएगा चार, इसके बट्टे में हम ले लेते हैं कितना एक, तो जब एक से चार में भाग देंगे कितनी बार जाएगा चार बार, तो हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। यहाँ पे चार से चार करेंगे एक बार जाएगा तो क्या बचेगा सिर्फ आपका एक्स बचेगा। देखो एक की गुणा एक्स से कराओगे एक्स आ जाएगा प्लस, फिर यहाँ देखो चार का भाग चार से एक बार क्या बचेगा सिर्फ आपका एक, बट्टे में चार है राइट साइड जाएगा किसमें गुणा में, तो आपका क्या बचेगा सिर्फ जीरो। ठीक है, देखो चार है जीरो के साथ गुणा में जाएगा क्या हो जाएगा जीरो, तो जो आपका फाइनल आंसर आएगा क्या आ जाएगा four x square plus x plus one. तो ये होगा बच्चों कौन सा नंबर, फिफ्थ नंबर भी कंप्लीट। वीडियो पॉज करके इसको आप नोट कर सकते हैं अगर नोट करना चाहो तो, नहीं तो सिर्फ समझने के लिए आप कंटिन्यू देख सकते हैं। इसके बाद देखते हैं आ, शायद लास्ट है exercise 2.2 का। इसमें आपको दे रखा है चार कॉमा एक, सिक्स नंबर है आपके पास चार कॉमा एक, शून्यांकों का योगफल चार, गुणनफल एक, मान रख देते हैं यहाँ, तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस का ए प्लस बी का मान देखो कितना है चार, और चार की गुणा यहाँ एक्स, देखो ए प्लस बी का मान कितना चार, तो यहाँ पे मैंने रखा चार, फिर बाहर क्या है ब्रैकेट के एक्स, फिर है प्लस, फिर है ए गुणा बी, ए गुणा बी का मान कितना है एक, तो मैंने ए गुणा बी का मान कितना रख दिया एक, बराबर में आ जाएगा जीरो। तो यह था बच्चों आपका कौन सा क्वेश्चन नंबर सेकंड का लास्ट यानी सिक्स नंबर। I hope बच्चों आप क्वेश्चन नंबर सेकंड को भी अच्छे समझ।